आज के इस वीडियो में हम बर्डन ऑफ प्रूफ को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, बर्डन ऑफ प्रूफ जो है ना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है इंडियन एविडेंस एक्ट के अंदर। बर्डन ऑफ प्रूफ से क्या समझ में आता है आपको? बर्डन ऑफ प्रूफ का मतलब ये होता है कि जब दो पार्टीज कोर्ट के पास जाती है ना, उसमें कोर्ट कहता है कि आप अपने फैक्ट्स को सही साबित करने के लिए कोई सबूत पेश करिए। तो मान लीजिए ए और बी के बीच में एक डिस्प्यूट है, ठीक है, किसी भी मैटर को लेकर। मान लीजिए ए और बी के बीच में लैंड का ही डिस्प्यूट है। ए ये बोलता है कि जनाब ये जो लैंड है वो मेरा है और बी, बी ने इसके ऊपर इलीगली कब्जा किया हुआ है, पोजीशन इलीगल है बी का। तो यहाँ पे बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर हो गया? ए को ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये जो लैंड है वो मेरा है। के तहत इंडियन एविडेंस के सेक्शन 110 के तहत जिसका पोजीशन होता है, प्रिजम्पशन यही होती है कि उसी का ओनरशिप है। तो यहाँ पे ए जो है, जो कि क्लेम कर रहा है कि इस लैंड के ऊपर मेरा राइट है, ओनरशिप राइट मेरा है, उसको बर्डन ऑफ प्रूफ, उसके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ आ जाता है। उसको प्रूव करना पड़ेगा एविडेंसेस के अकॉर्डिंग कि इस लैंड के ऊपर मेरा अधिकार है। आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, सेक्शन 105, सेक्शन 105 of the Indian Evidence Act, जो कि ये कहता है कि burden of proving that case comes within exceptions. 105 ये कहता है कि मान लीजिए आपने कोई एक एक्ट किया है जो कि क्रिमिनल ऑफेंस है, मतलब अगर उसको सीधे सीधे देखा जाए तो एक क्रिमिनल ऑफेंस है, लेकिन आप ये कहते हैं कि मैंने इस एक्ट को और इंटेंशन से किया हुआ है, तो आपको ये इंटेंशन क्या है, किस तरीके से आपका वो एक्ट आईपीसी के जनरल एक्सेप्शंस वाले चैप्टर में फॉल करता है, ये आपको कोर्ट को दिखाना पड़ेगा। कहने का मतलब है, मान लीजिए ए ने बी को जान से मार दिया और ए बोलता है, ठीक है, कि बी को मैंने इसलिए मारा क्योंकि उसने मेरे ऊपर अटैक किया है और मैंने सेल्फ डिफेंस में बी को मारा है। तो ए को यह प्रूव करना पड़ेगा कि जो मैंने बी को मारा है वो सेल्फ डिफेंस में मारा है, ना कि किसी मेलाफाइड इंटेंशन से मारा है। ठीक है, तो ये 105 कहता है। अगर मैं आपको 105 सही सही समझाऊं तो देखिए इसके इंग्रेडिएंट जो है ना, वो ये कहता है कि existence of circumstance bringing the case within any exception, ठीक है, और स्पेशल एक्सेप्शन और any proviso of the code that is IPC और एनी अदर लॉ। मतलब आपको यह प्रूव करना पड़ेगा कि जो सर्कमस्टांस था जिसके अंतर्गत उस क्राइम, जो कि एक क्राइम है, वो हुआ, वो किसी एक जनरल एक्सेप्शन में फॉल कर रहा है या फिर किसी स्पेशल एक्सेप्शन में फॉल कर रहा है या फिर, या फिर किसी प्रोवाइजो में फॉल कर रहा है, ये आपको शो करना पड़ेगा, ठीक है। साथ साथ में सेक्शन 105 में यह भी है कि कोर्ट प्रेज्यूम करेगा कि जो आप सर्कमस्टांसेस क्लेम कर रहे हैं, मतलब कोर्ट ये प्रेज्यूम करेगा कि मान लीजिए आपने क्लेम किया कि मैंने सेल्फ डिफेंस में मारा है, ए ने बी को सेल्फ डिफेंस में मारा है, तो कोर्ट पहले ये प्रेज्यूम कर लेगा कि आपने सेल्फ डिफेंस में नहीं मारा है। Court shall presume the absence of such circumstance. तो ये आपकी ड्यूटी बन जाती है कि आप इसको प्रूव करिए। अक्यूज की ड्यूटी बन जाती है कि आपने जो एक्ट किया हो वो एक ऐसे सर्कमस्टांस में, सर्कमस्टांस के अंदर उस एक्ट को अंजाम दिया है कि ताकि वो किसी एक्सेप्शन में फॉल कर रहा हो, राइट। तो accused can only be convicted when the charges are proved beyond the reasonable doubt, ठीक है। मतलब जब तक किसी अक्यूज के ऊपर जो चार्ज लगे हुए हैं, ठीक है, वो beyond the reasonable doubt prove नहीं हो जाए तब तक उसको गिल्टी करार नहीं दिया जा सकता। अगर थोड़ा सा भी डाउट है तो अक्यूज को बेनिफिट ऑफ डाउट मिल जाएगा। समझ में आ रहा है आपको? तो किसी भी अक्यूज के ऊपर लगे हुए चार्जेस को beyond the reasonable doubt prove करना प्रोसिक्यूशन का काम होता है। यहां पे थोड़ा सा अलग इसलिए है क्योंकि सेक्शन 105 में अक्यूज के ऊपर ही ये बर्डन दे दिया गया है कि आप प्रूव करिए, आप प्रूव करिए कि वो एक स्पेशल सर्कमस्टांस था इसलिए आपने इस तरीके से एक्ट किया। तो क्या ये कहा जाएगा कि यहां पे प्रोसिक्यूशन को एक अपर हैंड दिया गया है? ऐसा कहना शत प्रतिशत सही नहीं है। It is not correct to say this, right. अच्छा, एक कॉन्ट्रडिक्शन होता है क्योंकि हमने जो, अ, लॉ की पद्धति को अपनाया है वो कॉमन लॉ से अपनाया हुआ है। सो जो ब्रिटिश रूल ऑफ लॉ है and section 105 of Indian Evidence Act है, उसमें थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्शन है। एक केस था वहां पे Wilmington versus director of public prosecutor. इस केस में क्या प्रूव किया गया है, मतलब इस केस में क्या हेल्ड किया गया है, it is the duty of the prosecution to prove the prisoner's guilt, ठीक है, that too beyond the reasonable doubt, whereas सेक्शन 105 कहता है कि अगर कोई सर्कमस्टांस है वो अक्यूज को प्रूव करना पड़ेगा कि एक स्पेशल सर्कमस्टांस था, इसलिए मैंने इस तरीके से एक्ट किया। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है, Supreme Court has held that this distinction between the English law and the Indian law is more apparent than the real. It was held that burden laid upon the accused is only to create reasonable doubt, whereas prosecution has to prove the case beyond the reasonable doubt. जैसे कि 105 में, सेक्शन 105 में अगर अक्यूज को यह प्रूव करना है कि एक स्पेशल सर्कमस्टांस एग्जिस्ट कर रहा था, तो वो सिर्फ इतना ही तक प्रूव करना है। सही बात है, हो सकता है एक ऐसा स्पेशल सर्कमस्टांस उस समय एग्जिस्ट हो रहा हो, ठीक है, क्योंकि जो यहां पे सेक्शन 105 में ये लिखा हुआ है कि प्रिजम्पशन जो है ना, प्रिजम्पशन ये होगा कि ऐसा सर्कमस्टांस एग्जिस्ट नहीं कर रहा था। जो ये प्रिजम्पशन है वो रिबर्टेबल है। अगर आप कोर्ट के माइंड में ये प्रिजम्पशन क्रिएट कर देते हैं, ये एक डाउट क्रिएट कर देते हैं कि हो ना हो, हो सकता है कि वो एक सर्कमस्टांस यू नो एग्जिस्ट कर रहा होगा जिसके बारे में अक्यूज्ड क्लेम कर रहा है, तो अगर ये रीजनेबल डाउट आप क्रिएट कर लेते हैं तो बर्डन ऑफ प्रूफ शिफ्ट हो जाता है किसके ऊपर, अपने आप प्रोसिक्यूशन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। और प्रोसिक्यूशन को हर एक केस में किसी भी केस को प्रूव करने के लिए उसको बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट उस केस को प्रूव करना पड़ता है। साथ साथ में सेक्शन 105 में जो अक्यूज्ड को प्रूव करना है कि वो स्पेशल सर्कमस्टांस एग्जिस्ट कर रहा था, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि जो चार्जेस लगे हुए हैं उसके इंग्रेडिएंट्स से वेव ऑफ हो जाएंगे प्रोसिक्यूशन, नहीं। वहां पे अगर मान लीजिए अक्यूज्ड ये प्रूव नहीं कर पाया, मतलब पूर्णतः तरीके से ये कंप्लीटली अगर ये प्रूव नहीं कर पाया कि वो एक स्पेशल सर्कमस्टांस एग्जिस्ट कर रहा था, उस केस में भी वो थोड़ा ही प्रूव कर पाया, उस केस में भी जो क्राइम के इंग्रेडिएंट्स हैं that has to be proved as whole by the prosecution. ऐसा नहीं है कि because the accused could not prove the existence of the circumstance, इसका मतलब ये नहीं है कि अक्यूज्ड प्रूव नहीं कर पाया तो उसके प्रूव नहीं करने से वो कन्विक्ट हो जाएगा, नहीं, फिर भी प्रोसिक्यूशन को बियॉन्ड द रीजनेबल डाउट उस क्राइम को, उस क्राइम के इंग्रेडिएंट्स को प्रूव करना पड़ेगा कोर्ट में। एक केस था दया भाई छगन भाई Thakur versus state of Gujarat. Accused जो है वो प्ली लेता है कि मैंने जो ऑफेंस किया है it was done not in my senses, फिर लेकिन जो लोअर कोर्ट है वो उसके क्लेम को रिजेक्ट कर देती है, ठीक है। जब ये अपील होता है सुप्रीम कोर्ट, अपील में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि the prosecution has to prove the case beyond the reasonable doubt, right? The prosecution has to prove the case beyond the reasonable doubt.
It has to prove that the offence was committed with mens rea. Mens rea का होना बहुत जरूरी है किसी भी ऑफेंस के लिए। क्रिमिनल केसेस में मेंस रिया का होना बहुत जरूरी है। जब तक मेंटल एलिमेंट प्रूव नहीं हो जाए, the accused cannot be convicted. If accused is not able to conclusively prove that he was insane, but still he creates the reasonable doubt in the minds of the judge, he is entitled to the acquittal if the case of the prosecution is not proved beyond the reasonable doubt. कितना इंपॉर्टेंट, कितना इंपॉर्टेंट है ये स्टेटमेंट, इजंट इट? मान लीजिए एक्सेप्शंस में आपको प्रूव करना है, मान लीजिए आपको बर्डन, आपके ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ है 105 में कि आपको वो स्पेशल सर्कमस्टांस दिखाना है कि वो एग्जिस्ट कर रहा था, आप नहीं कर पाए, लेकिन आपने एक रीजनेबल डाउट क्रिएट कर दिया माइंड में, जज के माइंड में, and prosecution is not able to remove that doubt, prosecution is not able to prove their case beyond the reasonable doubt, then the accused is entitled to acquittal. So इस तरीके से हमने समझा सेक्शन 105 को with the important case laws. तो I hope I made myself clear and आपको ये वीडियो फ्रूटफुल लगा एंड आपका टाइम जो है वो यूटिलाइज हुआ। So if you think that this video shall be shared among your friends, then spread it. Do not wait, but spread it, right? Thank you so much. Have a nice day. And yes, do not forget to subscribe to my channel, like the video and share it. Share it to the maximum so that more and more people get benefit out of it. Thank you so much. Have a nice day.